सुप्रभात सभी विद्यार्थियों को। RCI education hub Bansur में आप सभी विद्यार्थियों का स्वागत है। अपन नरे अंतिम कविता यानी अंतिम कवि नरेश मेहता के काव्य रचनाओं के ऊपर बात कर रहे थे। जैसे अपन ने नरेश मेहता के साहित्यिक परिचय में अपन ने बात की थी, नरेश मेहता वर्तमान समय में यानी आधुनिक युग के प्रयोगवादी युग के दूसरे तार सप्तक के कवि माने जाते हैं। तो उसी में आगे बात करें, उसी में आगे बात करते हैं तो इनकी तीन काव्य रचनाएं प्रमुख हैं। आपकी पाठ्यपुस्तक में इसकी तीन काव्य रचनाएं दी हुई हैं। किरण धेनुए पहली कविता, दूसरी कविता दी है विडंबना और तीसरी कविता दी है एक बोध कविता। तो तीनों काव्य रचनाओं में इन्होंने प्रतीकात्मक रूप से पाठक के मन को प्रभावित किया है, यानी किसी न किसी रूप से पाठक के मन तक पहुंचने का इन्होंने प्रयास किया है। तो तीनों कविताएं इनकी छोटी-छोटी कविताएं जो प्रत्येक पाठक को किसी न किसी रूप से दिशा निर्देश प्रदान करती हैं। इन्हीं तीन कविताओं के मूल प्रतिपाद्य को मैं अब समझाता हूँ। मूल प्रतिपाद्य होता है मूल उद्देश्य, क्योंकि कविताओं को पढ़ने से या किसी भी पाठ को पढ़ने से पहले उस पाठ का मूल प्रतिपाद्य समझ में आना चाहिए। आप क्या पढ़ रहे हैं, उसके बारे में क्या पढ़ना चाह रहे हैं, ठीक है। तो इसी के ऊपर चर्चा करते हैं अपन। नरेश मेहता ने तीन कविताएं लिखी हैं। पहली कविता है किरण धेनुए। किरण धेनुए कविता में कवि ने प्रकृति की सुंदरता को बढ़ा चढ़ाकर प्रकट किया है, यानी प्राकृतिक जो सौंदर्य है उस प्राकृतिक सौंदर्य को अलौकिकता से दूर हटाकर, यानी इस सांसारिकता से दूर हटाकर, इस झूठी परंपराओं से दूर हटाकर, मानवीय कल्पनाओं से दूर हटाकर जनजीवन से जोड़ता है। अभी बताया था मैंने कि कवि ने किसी न किसी रूप से पाठक के मन को प्रभावित किया है। तो किरण धेनुए कविता में प्रकृति की सुंदरता को अलौकिकता से दूर हटाकर, कल्पना लोक से दूर हटाकर मनुष्य के मन से जोड़ने का प्रयास किया है। जिस प्रकार से छायावादी युग में छायावादी युग के कवियों ने कल्पनाओं का अत्यधिक सहारा लिया है, उसी तरह से कवि नरेश मेहता ने उस कल्पना लोक से निकलने का प्रयास भी किया है, यानी उस कल्पना लोक से दूर हटकर पाठक के मन को प्रभावित करने का प्रयास किया है। छायावाद के कल्पना लोक से निकलकर लोगों के सामान्य जीवन के यथार्थ जीवन का चित्रण प्रस्तुत किया है, यानी कल्पना लोक से निकलकर प्रकृति की सुंदरता को सामान्य मनुष्य जीवन से जोड़ने का प्रयास किया है प्रतीकात्मक शब्द शैली के माध्यम से। तो कहीं ना कहीं कवि ने यहाँ पर प्रतीकात्मक शब्द शैली का उपयोग किया है, यानी प्रतीकात्मक शब्दों के माध्यम से कवि ने अपनी भावनाओं को व्यक्त किया है।
प्रस्तुत जो किरण धेनु कविता है, उस किरण धेनु कविता में सूर्य, सूर्योदय के समय यानी प्रातः काल के समय प्रकृति की सुंदरता को प्रकट किया है। तो प्राकृतिक सौंदर्य की सुनहरी जो किरणें हैं, उन सुनहरी किरणों को गायों के रूप में प्रकट किया है। ठीक है, सूर्य को ग्वाले के समान बताया है। पूरी की पूरी जो कविता है उसमें उपमा अलंकार सर्वाधिक उपयोग नजर आता है। सूर्य को ग्वाले के समान बताया है और प्रातःकालीन जो समय है उस प्रातःकालीन समय को कवि ने उन गायों के मुख से टपकते हुए फेन, फेन का मतलब होता है झाग, तो गायों के मुख से टपकते हुए झाग के प्रतीक के रूप में माना है। तो किसी न किसी रूप से देखा जाए तो कवि ने प्रतीकात्मक सब शैली का ही सहारा लिया है। कवि की कविता का उद्देश्य स्वप्न लोक से निकलकर वास्तविक जगत से परिचय कराना रहा है, यानी पाठक को कल्पना लोक से निकालकर और वास्तविक जीवन से उसको परिचित कराने का प्रयास किया है। ये काम तो किया है इन्होंने पहली कविता किरण धेनु कविता में। तो समझ में आ गया होगा किरण धेनु कविता का मूल प्रतिपाद्य कि प्रकृति की सुंदरता को अलौकिकता से दूर हटाकर मानवीय जीवन से जोड़ने का प्रयास इन्होंने किया है। तो इस दृष्टि से ये तो हुआ किरण धेनु कविता का मूल प्रतिपाद्य। अब अपन पढ़ेंगे दूसरी कविता विडंबना। विडंबना एक अनोखी पीड़ा, ठीक है। विडंबना का शाब्दिक अर्थ तो होता है एक अनोखी पीड़ा, एक अनोखी समस्या। तो दूसरी कविता विडंबना, इसका मूल प्रतिपाद्य क्या है? तो विडंबना कविता में कवि ने मानव मन का तार्किक और वस्तुनिष्ठ विश्लेषण किया है। यानी मनुष्य का जो मन है वो मनुष्य का मन तार्किक, तार्किक का मतलब लगातार क्रमबद्ध रूप से, वस्तुनिष्ठ का मतलब छोटे रूप में उसका विश्लेषण किया है। यानी एक तिलस्मी पक्षी का सहारा लेकर, तिलस्मी पक्षी का प्रतीक के रूप में लेकर और कवि ने पाठक को दिशा निर्देश प्रदान किया है। यानी तिलस्मी पक्षी का सहारा लेकर मनुष्य को संकेत किया है कि यथार्थ समय में वैज्ञानिकता का सहारा लेकर, यथार्थ समय में वैज्ञानिकता का सहारा लेकर मनुष्य को सत्य के रहस्य तक पहुंचने का प्रयास करना चाहिए। सत्य के रहस्य को जानने का प्रयास मनुष्य को करना चाहिए। ठीक है, इसके अलावा असामंजस्य का सहारा लेकर जो निष्कर्ष निकाला जाता है, असामंजस्य का सहारा लेकर जो निष्कर्ष निकाला जाता है वो निष्कर्ष मनुष्य के हित में नहीं होता है। ठीक है, वो कभी भी मनुष्य के हित में नहीं हो सकता। इसलिए ऐसी विडंबना को कवि ने यहाँ पर प्रकट किया है कि मनुष्य का जो मन है वो तार्किक और वस्तुनिष्ठ दोनों रूपों में किस तरह से नजर आता है। यानी मनुष्य को सत्य के रहस्य को जानने का प्रयास करना चाहिए, लेकिन सत्य के रहस्य का जानने का प्रयास मनुष्य को यथार्थ समय में वैज्ञानिकता का सहारा लेकर, वैज्ञानिक विचारों का सहारा लेकर करना चाहिए। ठीक है, और असामंजस्य की स्थिति में कभी भी मनुष्य उस वैज्ञानिकता का सहारा नहीं ले सकता और वो जो निष्कर्ष निकाला जाता है वो मनुष्य के हित में भी नहीं होता है। इस तरह से ये दूसरी कविता विडंबना कविता का मूल प्रतिपाद्य हुआ। अब अपन बात करेंगे तीसरी कविता एक बोध कविता। तो एक बोध कविता का जो मूल प्रतिपाद्य है वो क्या है, उसके ऊपर अभी चर्चा करेंगे।